Welcome back friends, ये हमारी video number 38 class tenth information technology यानी कि IT के लिए, और हम डिस्कस कर रहे थे employability skills के अंदर ict skills को। और ict skills की प्रीवियस वीडियो में हमने समझा था ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है और कौन-कौन से टाइप के ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं। तो बेसिक्स हमने प्रीवियस वीडियो में कवर किया था और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कंप्यूटर की केयर एंड मेंटेनेंस के लिए हम कौन-कौन से स्टेप्स को यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। तो कंप्यूटर सिस्टम को हमेशा ही ज़रूरत पड़ती है मेंटेनेंस की, ताकि वो इफेक्टिवली यहाँ पे काम कर सके। और पुअर मेंटेनेंस हमेशा ही सिस्टम फेलियर को यहाँ पे लीड करता है, यानी कि अगर आप मेंटेन प्रॉपरली नहीं करेंगे तो आपके सिस्टम फेलियर के चांसेस यहाँ पे बढ़ जाते हैं। तो कंप्यूटर सिस्टम के both internal and external part दोनों को ही हमने यहाँ पे उसकी केयर करनी है। एक्सटर्नल पार्ट तो हम डायरेक्टली देख सकते हैं, जैसे मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस, ये सारी चीज़ें हैं। इंटरनल यानी कि उसकी फाइल्स को, जो आपकी वहाँ पे फाइल्स हैं जो आप यूज़ नहीं करते उनको हटाना, जो आपके ऐसी फाइल हैं जो काफ़ी टाइम से हैं लेकिन वो यूज़ में नहीं है उनको डिलीट करना, सभी अपने डेटा को एक प्रॉपरली फोल्डर में मेंटेन करना, ये सभी आपका इंटरनल केयर के अंदर आता है। तो यहाँ पे सबसे पहले कुछ स्टेप्स हैं, जैसे सबसे पहले अपने जो कंप्यूटर है उसको डस्ट फ्री आपने रखना है, किसी भी एक क्लोथ से आप उसको साफ़ कर सकते हैं एटलीस्ट टू या तीन दिन के अंदर एक बार। इसके अलावा आपने कोई भी चीज़ ईडेबल आइटम्स वहाँ पे नहीं करने हैं, क्योंकि अगर वो स्प्लिट होता है आपके सिस्टम के ऊपर तो सिस्टम के फेलियर के चांसेस बढ़ जाते हैं। और अपने कीबोर्ड को क्लीन करने के लिए आप मेक श्योर करें कि आपके जो हैंड्स हैं वो क्लीन हैं इसको यूज़ करने से पहले, या आपका कीबोर्ड के ऊपर उसके कवर्स भी आते हैं उनको आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा सीडी और डीवीडी जो है उनको काफ़ी ज़्यादा हैंड आपने केयरफुली हैंडल करना है, क्योंकि उसमें स्क्रैचेस बढ़ते हैं तो उसमें फिर क्वालिटी मेंटेन नहीं होती है। इस तरीके से कपड़े से आप सिंपली इसको साफ़ कर सकते हैं दो से तीन दिन के अंदर। इसके अलावा आपने मेंटेन करना है एक शेड्यूल को, एक शेड्यूल आप यूज़ बना सकते हैं इनको क्लीन करने के लिए या मेंटेन करने के लिए। जैसे आपने जितने भी इसके हार्डवेयर कंपोनेंट हैं, कीबोर्ड हो, माउस हो, मॉनिटर हो, स्कैनर हो, प्रिंटर हैं, स्पीकर्स हैं, इन सभी को आपने क्लीन रखना है। आपने रिप्लेस करना है हार्डवेयर को जो कि प्रॉपरली फंक्शन नहीं करते। केबल्स और कॉर्ड्स आपने देखा होगा, जैसे आजकल तो आपका वायरलेस आता है, लेकिन जब वायर्ड थे तो आपने देखा होगा एयरफोन या हेडफोन के जो वायर है वो भी काफ़ी मैच्ड अप रहते थे, तो आपने वायर मेंटेनेंस भी आपने प्रॉपरली करना है। अनऑथराइज्ड जितने भी सॉफ्टवेयर हैं उनको आप यहाँ से डिलीट करें। आपने अपने डेटा का रेगुलरली बैकअप रखना है। एंटीवायरस सॉफ्टवेयर आपका अप टू डेट होना चाहिए। ओवर चार्ज आपको नहीं करना है। अगर आपका जो बैटरीज हैं वो चार्ज हो चुकी हैं तो आप अनप्लग करें और अपने कंप्यूटर को आपने हमेशा ही शट डाउन करना है प्रॉपर फॉर्म में। इसके अलावा वायरस के थ्रू हम कैसे यहाँ पे अपने सिस्टम को सिक्योर कर सकते हैं, तो वायरस एक सिस्टम सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है जो कि खुद को अटैच करता है बाकी प्रोग्राम्स के साथ और हमारे सिस्टम पे एंटर करता है। और ये एंटर करने के बाद क्या करेगा, ऑल्टर करेगा या सिंपली चेंज करेगा अब अलग-अलग प्रोग्राम्स के बिहेवियर को। कई बार इसका फुल फॉर्म भी पूछा जाता है। वायरस का फुल फॉर्म है vital information resource under siege. Vital मतलब होता है इंपॉर्टेंट, यानी कि इंपॉर्टेंट जो इंफॉर्मेशन के रिसोर्सेज हैं, जो डेटा है, उसको सीज कर देना, उसको अपने प्रॉपरली फंक्शन ना करने देना।
अब वायरस आपका कहाँ कहाँ से आ सकता है? इन्फेक्टेड फाइल या एक्सटर्नल डिवाइसेस से, यानी कि अगर आप पेन ड्राइव यूज़ करते हैं, हार्ड डिस्क यूज़ करते हैं, माइक्रो कार्ड यूज़ करते हैं, तो ये आपके मेजर सोर्स होते हैं। एक्सटर्नली आपका अगर वायरस इम्प्लांट करना हो तो इन्हीं के थ्रू किया जाता है। इसके अलावा ईमेल में जो फाइल अटैचमेंट होते हैं, क्योंकि ईमेल के अंदर हम किसी भी फाइल को या किसी भी डॉक्यूमेंट को अटैच कर सकते हैं, तो कई बार इनके थ्रू भी आपका जो वायरस है वो आ सकता है। अब वायरस के कॉमन साइन क्या है कि आपके सिस्टम वायरस इन्फेक्टेड है, आपका सिस्टम जो है वो स्लो डाउन हो जाएगा, यानी कि वो अपनी मैक्सिमम एफिशिएंसी के साथ काम नहीं करता, और आपके साइज़ में चेंज यहाँ पे देखने को मिलता है फाइल के। और इसके अलावा आपका कंप्यूटर जो है वो कई बार रिस्पॉन्ड नहीं करता, कंप्यूटर खुद ही आपका रिस्टार्ट होता है। तो ये सब आपके कॉमन यहाँ पे साइंस हैं आपका सिस्टम पे वायरस होने के। तो इसके लिए सर्विसिंग की आपको ज़रूरत पड़ती है। तो सेव करने के लिए कंप्यूटर को या मेंटेन करने के लिए हमको क्या-क्या स्टेप्स लेने चाहिए, कुछ यहाँ पे टिप्स हैं। जैसे आप इंस्टॉल कर सकते हैं लेटेस्ट एंटीवायरस सॉफ्टवेयर को, और स्कैन करके ही आप जितनी भी फाइल्स आप डाउनलोड करते हैं इंटरनेट से उनको आप स्कैन करके चलाएं। कोई भी अनऑथराइज्ड ईमेल या स्पैम जो होता है, वैसे तो आपका जो मेल है वो ऑलरेडी यहाँ पे स्पैम में डाल देता है जो आपके अनवांटेड या अनऑथराइज्ड मेल्स होते हैं, लेकिन आपको मैनुअल भी चेक करना है। इसके अलावा कभी भी आपके जो विंडोज़ के पॉपअप होते हैं उन पे आपने क्लिक नहीं करना। इंटरनेट पे जब आप सर्फिंग करते हैं, अपने डेटा को सर्च करते हैं, तो कई बार वहाँ पे मैनुअली सॉफ्टवेयर्स डाउनलोड होने लगते हैं, मेनली आपके यूज़फुल सॉफ्टवेयर की तरह, लेकिन एक्चुअल में वो वायरस होते हैं या ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जिनका कोई ज़्यादा यूज़ नहीं होता, वो केवल आपके सिस्टम की मेमोरी को आपका यूज़ करते हैं। इसके अलावा आप फायरवॉल यूज़ कर सकते हैं। फायरवॉल आपका both hardware and software level पे सिस्टम को सिक्योरिटी प्रोवाइड कराता है। तो फायरवॉल क्या है, एक कंप्यूटर नेटवर्क सिक्योरिटी का एक सॉफ्टवेयर है जो कि रिस्ट्रिक्ट करता है इंटरनेट ट्रैफिक को इन एंड आउट, यानी कि कौन सी फाइल आपके सिस्टम पे आएगी, कौन सी जाने वाली है एक प्राइवेट नेटवर्क के अंदर। तो फायरवॉल का आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कुकीज़, कुकीज़ के बारे में कई बार पूछा जाता है। तो कुकीज़ आपकी स्मॉल फाइल्स होती हैं जो कि वेब सर्वर आपका सेव करते हैं आपके सिस्टम पे ब्राउजिंग इंफॉर्मेशन के लिए, क्योंकि जब भी आप इंटरनेट यूज़ करेंगे आप हर बार अपने सिस्टम से एक रिक्वेस्ट करते हैं सर्वर को डेटा के लिए, तो सर्वर बार-बार इस प्रोसेस में टाइम कंज्यूम होता है, तो वो फायर कुकीज़ की मदद से एक फ़ाइल के अंदर सभी डेटा को रख लेता है ताकि नेक्स्ट टाइम आपका कनेक्शन बनाने में ज़्यादा टाइम ना लगे और फट से आपका जो टाइम है वो बच जाए और आप सर्फिंग ज़्यादा स्पीड से कर सकें। तो I hope आपको सभी ये बेसिक से टॉपिक से आपको आए होंगे। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी खत्म होती है और हमारी जो यूनिट थ्री है ये भी कंप्लीट होती है, यानी कि ict skills. तो इस वीडियो के जो नोट्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे और कंप्लीट जो आपके वीडियोस हैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा जो कि एक playlist के फॉर्म में है। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जहां पे हम स्टार्ट करेंगे यूनिट नंबर फोर को, वीडियो नंबर थर्टी नाइन।